This is Neeta and welcome to my channel cookwithdilse. आज मैं बनाऊंगी tomato egg soup. ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। जन विंटर का सीज़न चल रहा है तो सूप जनरली हेल्दी माना जाता है, तो मैं आज अपने घर में tomato egg soup बना रही हूँ, तो आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए हमको चाहिए यहाँ पे, अ, तीन टमाटर। यहाँ पे मैंने तीन टमाटर लिया है, थोड़े से मशरूम और धनिया पत्ता और ग्रीन वाले, अ, लहसुन, एक प्याज, वाइट वाला प्याज, दो अंडे और अदरक का एक टुकड़ा। और यहाँ पे एक चम्मच हमने ये लिया, कॉर्नफ्लावर लिया है। तो ये, ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि मैं यूज करूँगी।
Tomato egg soup बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग टमाटर को उबाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने तीनों टमाटर को गैस हाई फ्लेम पे गैस ऑन करके और इसको उबलने के लिए रख दिया। इसको ढक देंगे और उबलने देंगे। तो जब तक वो उबल रहा है तब तक सब्जियों की कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मशरूम लिया है, तो इसको मोटे टुकड़ों में कुछ इस तरह से काट लेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करना है, मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो इसी तरह से बारी बारी से मैंने सारे सब्जियों को काट लिया। तो आप देख सकते हैं मैंने हरे हरे वाला लहसुन मैं काट रही हूँ। और इसको बारीक काटें, बहुत पतले में काटें। फिर अदरक को भी काफ़ी छोटे टुकड़ों में काटना है। आप चाहें यहाँ तो अदरक का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं, बट जनरली सूप में चॉप किया हुआ बारीक ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस तरह से मैंने बारीक काट लिया लहसुन, अदरक और अब प्याज को काट लेंगे। तो यहाँ पे मैंने वाइट वाला प्याज लिया है, आप चाहें तो नॉर्मल वाला प्याज भी ले सकते हैं, बट इसका टेस्ट थोड़ा सा अलग होता है और अच्छा लगता है सूप में वाइट वाले प्याज का, तो इसलिए मैंने यहाँ वाइट प्याज लिया। आप चाहें तो नॉर्मल भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑलमोस्ट सारे सब्जियों की चॉपिंग कर ली। अब धनिया पत्ता भी, इसको भी मोटे टुकड़ों में ही काट लें, ज़्यादा बारीक नहीं काटना है। फिर यहाँ चेक कर लेते हैं, यहाँ बहुत अच्छे से पक गई है टमाटर, ये आप छिलके उतर गए हैं, मतलब ये बहुत अच्छे से पक गई है। तो अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा होगा तो इसको मैश करेंगे। तब तक हम लोग अंडे को फेंट लेते हैं। तो यहाँ पे मैं दो अंडे का इस्तेमाल करूँगी। तो आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार जितना सूप बना रहे हैं, जितने लोगों के लिए, तो आप उसके अनुसार यहाँ सारे इंग्रेडिएंट्स यूज करें। तो मैं यहाँ सूप करीब चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ, तो इसमें मैंने दो अंडे का यूज करूँगी।
तो उसको मैंने फेंट के और साइड कर लिया। फिर कॉर्नफ्लावर को भी घोल लेंगे पानी से। तो पतला घोलना है तो करीब आधा ग्लास पानी लगता है। एक चम्मच एक चम्मच कॉर्नफ्लावर के लिए आधा ग्लास पानी का यूज करें। धीरे धीरे मिलाएं, पानी थोड़ा थोड़ा करके। तो इस तरह से पतला कर लेंगे और इसको भी अब साइड में रख देंगे। फिर टमाटर इधर ठंडा हो गया तो फिर इसको अब हम लोग कट कर लेंगे। पहले हल्का गर्म ही है अभी, बट इसका छिल छिलका पहले अलग कर लेंगे कुछ इस तरह से। फिर इसको फॉर्क कांटे वाली चम्मच से कुछ इस तरह से तोड़ लेंगे। यहाँ टमाटर का पेस्ट बनाना है तो ये उबल चुका है तो काफ़ी अच्छे से हाथों से ही पेस्ट बन जाता है। तो यहाँ आलू आलू मैश करने वाले वाला जो आता है उसकी सहायता से हम लोग इस कुछ इस तरह से मैश कर सकते हैं। तब यहाँ मैश हो गया टमाटर भी, सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं। तो अब एक इस तरह की चौड़ी कढ़ाई में हम लोग पहले तेल गरम करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी चम्मच तेल लिया यहाँ पे और इसको गरम होने देंगे हाई फ्लेम पे। और जैसे ही ये तेल गरम होगा इसमें ऐड कर देंगे लहसुन और अदरक पहले, और इसको हल्का सा सौटे कर लेंगे, हल्का सा भून लेंगे लगातार चलाते हुए। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे पहले प्याज बारीक कटा हुआ, और इसको भी भून लेंगे, हल्का भूनेंगे इसको, प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है। तो इसको भी लगातार चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखें और भूनते रहे लगातार चलाते हुए। जब ये हल्का प्याज भून जाए तो फिर इसके बाद इसमें बाकी सब्जियां डाल देंगे, मशरूम डाल देंगे इसके बाद, और उसको भी हल्का भून लेंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अनुसार नमक। यहाँ पे मैंने करीब एक से डेढ़ चम्मच नमक ऐड किया, आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार ऐड करें।
इसको अच्छे से मिला लिया मैंने तेल को, सॉरी नमक को और सब्जियों के साथ। और इसके बाद मैंने ऐड कर दिया टमाटर का जो हमने मैश बनाया था उसको ऐड कर दिया। और इसके साथ ही इसमें हम लोग करीब एक से डेढ़ ग्लास पानी डालेंगे। फिर इसको हल चला के मिल मिला के और फिर इसको उबाल आने तक पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ करीब पाँच सात मिनट के बाद उबाल आ गई अच्छे से, काफ़ी अच्छे से उबल रही है ये। तो इसको पका लेंगे और इसमें पहले अब अंडा ऐड करेंगे, जो हमने अंडों का, दो अंडों का घोल तैयार किया था। तो इसको धीरे-धीरे करते हुए और एक हाथ से गिराएंगे और दूसरे हाथ से चलाते रहेंगे ताकि ये अच्छे से इवनली मिल जाए और पक जाए। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम डाल रहे हैं उसमें वो पकते जा रहा है और काफ़ी अच्छे से पक गया। अंडा बहुत जल्दी पकता है, तो ये काफ़ी, ये गर्म था, उबाल आ गया था, तो काफ़ी अच्छे से ये मिल गया इसमें, आप देख सकते हैं अंडा। तो कुछ इस तरह से मिला लेंगे। फिर इसको दो तीन मिनट के लिए हिलाते हुए पकाएंगे और इसके बाद ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लावर का घोल जो हमने तैयार किया था उसको मिला देंगे और इसको भी धीरे-धीरे गिराएंगे और हल्के हाथों से चलाते हुए मिलाते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ अच्छे से मिल जाए। यहाँ पे आ, मिला, इसको मिलाना बहुत ज़रूरी है, तो आप लगातार चलाते हुए मिलाते रहें ताकि ये बहुत अच्छे से मिल जाए, इसमें चारों तरफ मिल जाए और बहुत अच्छे से पक जाए और परफेक्ट एक सूप बने। इसको हाई फ्लेम पे ही पकाएं। फिर इसमें मैंने ऐड कर दिया ढेर सारा धनिया पत्ता और इसको हल्का गाढ़ा होने तक इसको उबालते रहें इस तरह से हाई फ्लेम पे और बीच-बीच में चलाते रहें। तो आ, थिकनेस जब आ जाए हल्की सी तो उसके बाद गैस ऑफ कर देंगे। यहाँ पे मैंने गैस ऑफ कर दिया। ये हमारा सूप रेडी है। इसको अब सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं।
आप देख सकते हैं सूप हमारा रेडी है, tomato egg soup. ये विंटर सीज़न की रेसिपी है और काफ़ी अच्छी लगती है विंटर सीज़न में सूप, कोई सा भी सूप। तो ये मैंने आज आपके साथ रेसिपी शेयर की। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।